जो व्यक्ति पत्व प्रष्ट होता है जिसे मदीरा के नशे में पढ़ गया कहीं जुए में पढ़ गया कहीं माद सहार में पढ़ गया कहीं वैसन में पढ़ गया कहीं गलत काम में अगर कोई जा रहा है तो श्रम पहिश्वर महादेव के नाम से काली तिल अगवान शिव को स उठा कर ले आते हैं, उसी काली तिल को, जो मदीरा का नशा करने वाला होता है, या जो गलत वैसन में डुबा हुआ होता है, उसको वो सुभा के समय, अगर नहीं खाता तो भोजन के साथ उसको की आई, शरम भेश्वर महारेव का, एक बेल पत्री का भी बहुत अच्छा प्र नारी में, गलत जगहा पर जो डूबे रहते हैं उनके, पहले की कर्था में उसका वर्णन किया है, बेल पत्री, शरम भेश्वर महादेव, एक बार सब बोलेंगे, कौन से महादेव, शरम भेश्वर महादेव, फिर जम के बोल लो एक बार, शरम भेश्वर महादेव, जब मांदिर का पुजन करना कई है कई लोग का किते हैं माहादिव का मंदिर हम कही नहीं जाना तुमारे घर के देवा लए में उसी मंदिर में जाओ श्रमपहष्वर महा देव के नाम से जल चडाना प्रारंम करेंगे वह जल चुछ करना प्रारंम application करेंगे अपने आप उसकी दीरे दीरे बुद्धी सुधरना प्रारंबो हो जाएगी ऐसा श्रमभेश्वर महादेर का है कुछ स्थान हमारे यहाँ पर बड़े सुन्दर सुन्दर स्थान निश्चित किये गए हैं जैसे कैंसारादी के मरीच के लिए हम लोग पहले भी कहते हैं कि तरजुगी नाराइन का जल बड़ा माहत्वरा जिसका शरीर या जिसको एक पत्र आया है कि किसी को मिर्गी का जटका आना चालू हो गया था पत्र ढूंडेंगे तो समय थोड़ा लग जाएगा जिसने लिखा है उसके स्मर्ण में होगा जिसने भी लिखा होगा कि बिमारी के चलते चलते फिर मिर्गी आना चालू होगा जिसने भी लिखा है वो दोनों हाथ एक वार इलाग जिसके लिखा होगा वो इतना ध्यान नहीं आ रहा है तो उनको मिर्गी का जटका आना प्रारंबुवा अब मिर्गी का जटका आना प्रारम भुआ कई महीने निकल गए मिर्गी के जटकी बन नहीं तब उन्होंने पत्र में लिखा है कि श्रमभेश्वर महादेयों का आपने जो वर्णन करा था 31 बेल पत्र वाला गुरुजी हमने वो 31 बेल पत्र वाला प्रियोक करना प्रारम करा और उन्होंने पत्र में लिखा है कि मिर्गी के जटके भी बाबा के कृपा से ठीक होगा है अब कोई जटके उन्हों को आने आप श्रमभेश्वर महादेयों का जो वर्णन है श्रमभेश्वर महादेयों का जो गुरुणगान है ये कोई साधरन नहीं है शिव महापुराण में भागवत के प्रहलाद चरीतर को लाकर रखा गया है केवल श्रमभेश्वर महादेयों के प्रागट के लिए ऐसा श्रमभेश्वर महादेयों का गुरुणगा जैसे कुंद कैश्वर महादेव का क्या खाम है माता पार्वती ने बिदाल उत्पल को मारने के लिए जो कुंदुख फैका था वो कुंदुख भगवान शंकर के पाऊं में जाकर गिरा था तो शिव जी का नाम कुंद कैश्वर हो गया था जब हमारे यहां कोई दबाई नही प्रशाइबर का रोग हो गया या भीपी शुगर का रोग हो गया शुगर लेवल में नहीं आ रही है तो आप शंकर जी पे से जो बेल पत ला रहे हो कुंद कैश्वर महादेव के नाम से नाम दवाई खाओ, डॉक्तर को दिखाओ, सारी जाचे कराओ, डॉक्तर के अनुसार चलो, डॉक्तर जैसा बताए वैसा करो पर उस दवाई को भी शिवजी से कहकर कि बाबा कुंद कैश्वर महादेव का नाम लेकर उस दवाई को भी हम कुंद कैश्वर महादेव का प्रशाश समझ कर पाना प्रारम करो धीरे धीरे आराम लगना प्रारम होगा कुंद कैश्वर महादेव रोग मुक्ति के लिए होते हैं और श्रम भेश्वर महादेयो बोलो बोलो जराजम के वैसन की समाप्ति के शवर्ती में पर नारी में गलत जगहा पर जो दूबे रहते हैं पहले की कठा में उसका वर्णन किया है बिल पत्री श्रम भेश्वर महादेव, एक बार सब बोलेंगे, कौन से महादेव, श्रम भेश्वर महादेव, फिर जम के बोल लो एक बार, श्रम भेश्वर महादेव, जब हमारे घर में कुरोध बढ़ता है, या कोई गलत कारे में जाने लगता है, तो श्रम भेश्वर महादेव का हमे कि शर्णागती लेना चीए का मंभिर का मिलेगा हम कां का कहीं नीजाना तुम्हारे घर के पास में जो संकर जी का मंधिर हैं वहीं जाओ बेखर महादेव के नाम से रज़ चड़ाना प्रारम करेंगे बहुँ जल गलज संगत में पढ़ा हुआ उसका आचमन कराना प्रारम करेंगे अपने आप उसकी धीरे धीरे बुद्धी सुधरना प्रारम बहुत जाएगी ऐसा श्रमभेश्वर महाद्यों करें कुछ स्थान हमारे यहां पर बड़े सुन्दर सुन्दर स्थान निश्चित किये गए हैं जैसे कैंसार आदिक के मरीच के लिए हम लोग पहले भी कहते हैं कि तरजुगी नरहिण का जल बड़ा मात्वर अप्प्प जिसका शरीर या जिसको एक पत्र आया है कि किसी को मिर्गी का जटका आना चालू हो गया था पत्र ढूंडेंगे तो समय थोड़ा लग जाएगा जिसने लिखा है उसके स्मरण में होगा जिसने भी लिखा होगा कि बिमारी के चलते चलते फिर मिर्गी आना चालू होगा जिसने भी लिखा है वो दोनों हाथ एक वार हिला देना जिसके लिखा होगा अब इतना ध्यान नहीं आ रहा है तो उनको मिर्गी का जटकाना प्रारम बुबा कई महीने निकल गए मिर्गी के जटकी बन नहीं होगा तब उन्होंने पत्र में लिखा है कि श्रमभेश्वर महादेव का आपने जो वर्णन करा था 31 बेल पत्र वाला गुरुजी हमने वो 31 बेल पत्र वाला प्रयोग करना प्रारम करा और उन्होंने पत्र में लिखा है कि मिर्गी के जटके भी बाबा के कृपा से ठीक होगा है अ कोई जटके में को आने श्रम्भेश्वर महादेव का जो वर्णन है श्रम्भेश्वर महादेव का जो गुणगान है ये कोई साधरन नहीं है शिव महापुराण में भागवत के प्रहलाद चरीतर को लाकर रखा गया है केवल श्रम्भेश्वर महादेव के प्रागट के के लिए पर फिर से बोलो कौन से महादेव श्रम भेश्वर महादेव यह श्रम भेश्वर महादेव जैसे कुंद कैश्वर महादेव कुंद कैश्वर महादेव का क्या काम है माता पार्वती ने विदाल उत्पल को मारने के लिए जो कुंदुख फेका था वो कुंदुख लाम हुंद पेशिया रहा हुआ